नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़र डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर राजसवा में बहुमत ना होने के करण राम मंदिर का निर्मान मुश्किल केंद्रिय ग्रह मंतरी राजनासीह ने आयोध्या में संतों के सामने कहा कि राम मंदिर के निर्मान के लिए केंद्र सरकार कोई कानून नहीं बना सकती क्योंकि उसके पास राजसवा में बहुमत नहीं है इस मामले में सुप्रीम कोट के फैसले का इंतजार करना होगा आयोध्या के राम जन्म भूमी न्यास के अध्यक्ष महांतन रुत्य गोपाल डास द्वरास्थापित दीन बंधु आई होस्पिटल के ओपिडी और डॉक्टरों के आवास के निर्मान के लिए भूमी पूजनकारेक्रम में शामिल होने आए केंद्रिय ग्रहमंतरी राजनासीह ने कहा कि राम मंदिर निर्मान के लिए पूर्व में हाई कोट का फैसला आ चुका है और मैं समझता हूँ कि लोगों को सुप्रीम कोट के जज्जमेंट की प्रतिक्षा करनी चाहिए केंद्रिय अग्रह मंतिर राजनासीह के इस बयान से मंच पर मौजूद महांत नुर्त्य गोपाल सहीत तमाम अयोध्या और मतुरा से आये संतों में निराशा और हताशा नजर आई केजरिवाल ने कहा मैं मीडिया की परवाह नहीं करता दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल ने कहा कि वहां मीडिया की परवाह नहीं करते और यदि राश्टिय राजधानी में आज चुना हो जाए तो आम आदमी पार्टी को बहुत तर्फिसदी वोट मिलेंगे मुख्यमंत्री ने कहा कि आप 24 मई को सत्ता में 100 दिन पूरे करने जा रही है जबकि मोधी सरकार 26 मई को 1 साल पूरा करेगी उन्होंने कहा कि मैं समझता हूं कि मोधी सरकार और हमारी सरकार के कामकाच की तुलना होनी चाहिए उन्होंने का कि इस बात की तुलना होनी चाहिए कि हमने सो दिनों में क्या किया और मोधी सरकार ने पिछले एक साल में क्या किया है केजरीवाल ने गूगल हैंगाउट के जरीए अपने पार्टी के कार्यकरताओं के साथ बातचित के दोरान कहा मीडिया में भले ही जो कुछ भी आए लेकिन मैं दिल्ली में हर 15 दिन में अपनी पार्टी का सर्वेक्षन कराता हूँ उन्होंने यह भी कहा कि चुनाओं के बाद हमारी स्तिती काफी सुधरी है तुशार गांदी के खिलाफ जालंदर में केस दर्ज शहीद आजम भगसिह के खिलाफ कथित रूप से अपमान जनक टिपड़ी करने के मामले में मात्मा गांदी के प्रपोत्र तुशार गांदी के खिलाफ जालंदर कमिशनेट पुलिस ने मामला दर्श कर इसकी जाच शुरू कर दी है डिविजन नमबर आठ के प्रभारी बिवलकांत ने बताया कि गेर सरकारी संगठन जन जागरुती मंच के चेर्मेन तता जालंदर निवासी किशनलाल शर्मा के बयान के आधार पर पुलिस ने तुशार गांदी के खिलाव भारतिय दंच सहीता की धारा 249A अर्थात आस्था को ठेस पहुचाने के आरोप में मामला दर्श कर लिया है और जाज भी शुरू कर दी है इससे पहले जैपूर में तुशार गांदी ने मीडिया को दी एक साक्षातकार में शहीद आजम भगत सीह को अंग्रेजी हुकूमत का गुनेहगार बताया था और कहां था कि इसलिए मात्मा गांदी ने उनकी सजा माफ करने के लिए अंग्रेजी सरकार से पैरवी नहीं की थी भगत सीह के पोत्र यादविंदर सीह ने तुशार गांदी के इस बयान पर नाराजगी जताई है उन्होंने कहा कि तुशार का बयान दुर्भाग्य पूर्ण और निंदनिये हैं उन्होंने कहा कि तुशार का बयान उन लाखो भारतियों की शहादत का अपमान है जिन्होंने आजादी के संगर्ष में अपनी जान कुर्बान कर दी